हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल gk track में। तो दोस्तों, Railway group d परीक्षा 1 नवंबर को पहली शिफ्ट का एग्जाम हो चुका है। तो दोस्तों, जितने भी सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछे गए हैं तो वे सभी क्वेश्चन मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ, जो कि विज्ञान और करंट अफेयर्स के हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद जरूर आएगा। अगर आपका एग्जाम आगे होने वाला है तो हमारे इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखते रहिए। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही उसके साइड में जो बेल आइकन है उसे जरूर दबा दें, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप उसे सबसे पहले देख सकें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज का यहाँ पर पहला क्वेश्चन है जो आज पूछा गया था, राधा मोहन सिंह वर्तमान में कौन से मंत्री हैं? तो दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछा गया था, राधा मोहन सिंह वर्तमान में कौन से मंत्री हैं या कौन से विभाग के मंत्री हैं? तो ये वर्तमान में केंद्रीय कृषि मंत्री हैं। तो आप इसे याद रखिए, हो सकता है आपसे आगे भी पूछ लिया जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व में मैंगनीज उत्पादन का सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछा गया था कि पूरे ऑल वर्ल्ड में यानी कि विश्व में मैंगनीज उत्पादन का सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो चीन इसका सही आंसर था। तो आप इसका सही आंसर लगा सकते थे चीन। तो आप इसे याद रखिए, विश्व में सबसे बड़ा मैंगनीज उत्पादन का कौन सा देश है? चीन नंबर वन पर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार राज्य के वर्तमान राज्यपाल कौन है? तो दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछा गया था। जैसा आप सभी को पता होगा, अगर आप हमारा प्रत्येक वीडियो देख रहे हैं, मैं आपसे प्रत्येक वीडियो में यही कह रहा हूँ कि जितने भी 29 राज्य हैं वहाँ से एक दो क्वेश्चन ऐसे जरूर पूछे जा रहे हैं कि या उस राज्य का राज्यपाल या मुख्यमंत्री पूछा जा रहा है। तो बिहार राज्य का आज राज्यपाल पूछे गए थे कौन है? तो लालजी टंडन बिहार के राज्यपाल हैं। तो आप इसे याद रखिए। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? तो दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है। तो दोस्तों, सर्वोच्च नागरिक सम्मान की बात करें तो भारत रत्न भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। मैं आपको पहले भी कई बार बता चुका हूँ। और दोस्तों, अगर बात करें कि भारत का दूसरा नागरिक सर्वोच्च सम्मान कौन सा है, यानी कि जो दूसरे नंबर पर आता है, तो कौन सा आता है दूसरा सम्मान? पद्म विभूषण। तो आप इसे याद रखिए, पहला भारत रत्न और दूसरा पद्म विभूषण। हो सकता है आपसे यहाँ से पद्म विभूषण से आगे क्वेश्चन पूछ लिया जाए। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन कई बार यहाँ से पूछा गया है, तो ये आज भी पूछा गया था। यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर पूछा गया था, जियो फिल्म फेयर अवार्ड 2018 किस बेस्ट फिल्म को दिया गया? तो दोस्तों, 2018 का फिल्म फेयर अवार्ड पूछा गया था, जियो फिल्म फेयर अवार्ड किस फिल्म को दिया गया था? तो दोस्तों, हिंदी मीडियम को दिया गया है, तो आप इसे याद रखिए। और दोस्तों, अगर बात करें कि बेस्ट एक्टर का किसे दिया गया है मेल के लिए, तो इरफान खान को बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है। और फीमेल के लिए बात करें बेस्ट एक्टर किसे दिया गया है फीमेल में, तो विद्या बालन को दिया गया है। तो आप इसे याद रखिए। और दोस्तों, आपको याद रखना है कि अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बेस्ट निर्देशक यानी कि डायरेक्टर का अवार्ड किसे दिया गया है, तो अश्विनी अय्यर तिवारी को दिया गया है। कौन सी फिल्म के लिए? बरेली की बर्फी मूवी के लिए इन्हें ये अवार्ड दिया गया है बेस्ट निर्देशक का, यानी कि बेस्ट डायरेक्टर का। और दोस्तों, अगर बात करें कि बेस्ट क्रिटिक्स अवार्ड किस फिल्म को दिया गया है, तो न्यूटन को दिया गया है। आप इसे याद रखिए, क्योंकि यहाँ से भी पूछ लिया जाता है कि जियो फिल्म फेयर अवार्ड 2018 में क्रिटिक्स अवार्ड किस फिल्म को दिया गया है? तो न्यूटन को दिया गया है। तो दोस्तों ये जो मैंने आपको जितने भी यहाँ पर ये पॉइंट बताए हैं ये सारे काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आपसे यहाँ पर आगे कभी भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आप इसे ज़रूर याद रखिए। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है, ऑस्कर अवार्ड का दूसरा नाम क्या है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था, ऑस्कर अवार्ड को किस दूसरे नाम से जाना जाता है? तो अकेडमी अवार्ड के नाम से भी जाना जाता है ऑस्कर अवार्ड को। तो ये तो ये आज पूछा गया था। और दोस्तों अगर बात करें कि ऑस्कर अवार्ड 2018 किस फिल्म को दिया गया है, तो आप याद रखिए द शेप ऑफ वाटर को दिया गया है। यहाँ से ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है, हो सकता है आपसे आगे भी पूछा जाए, तो आपको जरूर याद रखना है ऑस्कर अवार्ड 2018 किस फिल्म को दिया गया है, द शेप ऑफ वाटर को दिया गया है। तो वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1975 में भारत में आपातकाल के समय प्रधानमंत्री कौन थे? दोस्तों ये क्वेश्चन आज पूछा गया था। 1975 में जब भारत में आपातकाल की स्थिति लगी थी तो उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो इंदिरा गांधी उस समय प्रधानमंत्री थी। और दोस्तों अगर बात करें कि उस समय राष्ट्रपति कौन थे, तो फखरुद्दीन अली अहमद उस समय भारत के राष्ट्रपति थे। तो दोस्तों ये क्वेश्चन आज पूछा गया था कि प्रधानमंत्री कौन थे उस समय पर, तो इंदिरा गांधी थी। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो आज पूछा गया है रेलवे में, railway group d में ये पूछा गया है, लेकिन यहाँ पर जो ये जो राष्ट्रपति पुरुष राष्ट्रपति थे 1975 में, जो ये क्वेश्चन जो है अभी जो रेलवे वो सॉरी यूपी पुलिस का री एग्जाम हुआ है तो उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था कि 1975 में भारत में आपातकाल के समय राष्ट्रपति कौन थे, तो फखरुद्दीन अली अहमद थे। तो दोस्तों इसी प्रकार के क्वेश्चन जो एग्जाम हाल ही में चल रहे हैं, आपका कोई सा भी एग्जाम होने वाला है तो आप सभी जितने भी एग्जाम होते हैं उन सभी का एनालाइज देखिए, क्योंकि वहाँ से रिलेटेड ही क्वेश्चन एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। क्योंकि दोस्तों ये जो एग्जाम करा रही है, जो ये कंपनी करा रही है railway group d का, और जो रेल यूपी पुलिस का एग्जाम कराया है, वो दोनों एक ही, यानी कि एक ही कंपनी ने यूपी पुलिस और railway group d का एग्जाम कराया है। तो इसलिए यहाँ से ये क्वेश्चन आज पूछा गया था प्रधानमंत्री का और राष्ट्रपति का यूपी पुलिस में पूछा गया था। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये क्वेश्चन पूछा गया था, विश्व स्वास्थ्य दिवस तो 7 अप्रैल को मनाया जाता है। तो आप इसे याद रखिए, हो सकता है आपसे आगे भी किसी भी एग्जाम में पूछ लिया जाए। तो वेरी इंपॉर्टेंट है ये, विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से उत्तराखंड में कौन सा धाम स्थित है? दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था, मैं आपको बता दूं, इसमें पूछा गया था, आपको चार ऑप्शन दिए थे और क्वेश्चन में पूछा गया था निम्न में से बताइए कौन सा धाम उत्तराखंड राज्य में स्थित है। तो दोस्तों उसमें अलग अलग धाम दिए थे और इसका जो सही आंसर था हरिद्वार, इसका सही आंसर था, क्योंकि आप सभी को पता होगा हरिद्वार उत्तराखंड में स्थित है और ये हरिद्वार धाम है, यानी कि उत्तराखंड राज्य का धाम है हरिद्वार। तो ये क्वेश्चन आज पूछा गया था। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? दोस्तों गुजरात के मुख्यमंत्री भी पूछे गए थे, तो विजय रूपाणी गुजरात राज्य के मुख्यमंत्री हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपने सभी 29 राज्यों के मुख्यमंत्री अभी तक याद नहीं किए हैं और आपका एग्जाम आगे होने वाला है तो आप ज़रूर 29 राज्यों के मुख्यमंत्री याद कर लीजिए, क्योंकि प्रत्येक शिफ्ट में एक न एक मुख्यमंत्री या राज्यपाल जरूर पूछा जा रहा है। तो दोस्तों मैंने इसके लिए एक वीडियो बना दिया है, काफ़ी आसान ट्रिक है, अगर आप एक बार उस वीडियो को देख लोगे आपके सभी 29 राज्यों के मुख्यमंत्री आसानी से याद हो जाएंगे। तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी थे। और राज्यपाल की बात करें, गुजरात का राज्यपाल कौन है? तो ओम प्रकाश कोहली गुजरात के राज्यपाल हैं, तो आप इसे भी याद रखिए। चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है, प्रेम सिंह धूमल किस राज्य से संबंधित हैं? दोस्तों ये व्यक्ति जो नाम दिया था यहाँ पर प्रेम, प्रेम सिंह धूमल पूछा गया था ये किस राज्य से संबंधित है, तो ये हिमाचल प्रदेश से संबंधित हैं, क्योंकि दोस्तों ये हिमाचल प्रदेश के दो बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं, इसलिए यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा गया था। और दोस्तों अगर बात करें हिमाचल प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है, तो जयराम ठाकुर हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पृथ्वी की त्रिज्या कितनी है? तो दोस्तों मैंने दो तीन दिन पहले यहाँ से ये क्वेश्चन पूछा गया था और आज ये दोबारा रिपीट हुआ है, तो मैंने आपको पहले भी बताया था पृथ्वी की त्रिज्या तो 6371 किलोमीटर पृथ्वी की त्रिज्या है। और दोस्तों अगर बात करें कि पृथ्वी का व्यास कितना है, तो 12742 किलोमीटर पृथ्वी का व्यास है। तो आप इन दोनों को याद रखिए, त्रिज्या और व्यास को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है, अमोनिया के अंदर नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का अनुपात क्या होता है? दोस्तों ये पूछा गया था, जो अमोनिया गैस होती है इसके अंदर नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का अनुपात किस अनुपात में, यानी कि ये दो गैस मिली होती है अमोनिया में, तो एक अनुपात तीन में मिली होती है नाइट्रोजन और हाइड्रोजन। तो ये पूछा गया था, तो आप इसे याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्लोरोफार्म की खोज किसने की थी? तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी पूछा गया था, क्लोरोफार्म के खोजकर्ता पूछे गए थे किसने क्लोरोफार्म की खोज की थी। तो चलिए देखते हैं किसने की थी। तो जेम्स यंग सिमम सिम्पसन ने क्लोरोफार्म की खोज की थी। आप यहाँ पर देख सकते हैं इनका नाम लिखा है जेम्स यंग सिम्पसन, तो इन्होंने क्लोरोफार्म की खोज की थी, तो आप इसे याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आधुनिक आवर्त सारणी में सत्रहवें समूह को क्या कहा जाता है? दोस्तों ये पूछा गया था, जो हमारी आधुनिक आवर्त सारणी है इसमें जो सत्रहवां ग्रुप है यानी कि समूह है, उस ग्रुप को क्या कहा जाता है? तो हेलोजन ग्रुप बोला जाता है सत्रहवें समूह को, तो आप इसे याद रखिए। चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, हीरा और ग्रेफाइट किसके अपरूप होते हैं? दोस्तों ये पूछा गया था हीरा और ग्रेफाइट किसके अपरूप हैं, ये होते हैं, तो कार्बन के अपरूप होते हैं हीरा और ग्रेफाइट, तो ये पूछा गया था, तो आप इसे याद रखिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो दोस्तों यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है, कैल्शियम कार्बोनेट के बारे में पूछा गया था कि जो कैल्शियम कार्बोनेट होता है यानी कि संगमरमर, संगमरमर का जो रासायनिक नाम होता है कैल्शियम कार्बोनेट होता है और इसका फॉर्मूला होता है सी ए सी ओ थ्री। तो इसमें पूछा गया था कि कैल्शियम कार्बोनेट को गर्म करने पर क्या बनता है, यानी कि अगर हम कैल्शियम कार्बोनेट को गर्म करेंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा। तो कैल्शियम ऑक्साइड हमें प्राप्त होता है कैल्शियम कार्बोनेट को गर्म करने पर। तो कैल्शियम ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या होता है, सी ए ओ इसका फॉर्मूला होता है और इसे क्या बोला जाता है, बिना बुझा चूना बोला जाता है कैल्शियम ऑक्साइड को। तो आप इसे याद रखिए। तो दोस्तों यही थे जितने क्वेश्चन आज मुझे मिल पाए थे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।